सभी दीदियों से अनुरोध है कि कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें कर ले और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Prerana tv Channel के साथ बने रहने के लिए दीदी प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जल जीवन मिशन स्कीम की शुरुआत भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा की गई है। यह योजना भारत सरकार के द्वारा ग्रामीण क्षेत्र के नागरिकों के लिए शुरू की गई है, जिसके माध्यम से उन्हें पानी की सुविधा घर-घर में उपलब्ध कराई जाएगी। 15 अगस्त 2019 को मोदी सरकार के द्वारा सभी नागरिकों तक पानी की व्यवस्था उपलब्ध करवाने के लिए जेजेएम मिशन का शुभारंभ किया गया। योजना के कार्यान्वयन के लिए केंद्र सरकार के द्वारा तीन पचास लाख करोड़ रुपए का बजट निर्धारित किया गया है। जल जीवन मिशन स्कीम के माध्यम से सभी नागरिकों तक पीने के लिए स्वच्छ जल की सुविधाएँ उपलब्ध की जाएगी। स्कीम से जुड़े सभी लाभ प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जल जीवन मिशन स्कीम को शुरू करने का मुख्य लक्ष्य यह है कि ग्रामीण क्षेत्र में निवास करने वाले 50% से अधिक ऐसे परिवार हैं जिन्हें पानी की समस्याओं से जूझना पड़ता है। पानी प्राप्त करने के लिए उन्हें दूर क्षेत्रों में कई मीलों पैदल जाना पड़ता है, जिससे उन्हें कई परेशानियों से गुजरना पड़ता है। इन सभी समस्याओं को ध्यान में रखते हुए मोदी सरकार ने जेजेएम मिशन के तहत सभी नागरिकों तक घर-घर में पानी की सुविधा पहुंचाने का लक्ष्य रखा है। वर्ष 2019 से लेकर 2024 तक केंद्र और राज्य सरकार की भागीदारी के साथ अलग-अलग रूप में बजट को निर्धारित किया गया। जल जीवन मिशन के कार्यान्वयन को सफल बनाने के लिए पाँच वर्ष की अवधि के रूप बजट को निम्न रूप से नीचे सूची में प्रदर्शित किया गया है। जल जीवन मिशन योजना का मुख्य उद्देश्य है ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले उन सभी परिवारों को घर में पानी की सुविधा उपलब्ध करवाना जिन्हें पानी जैसी समस्याओं से गुजरना पड़ता है। केंद्र सरकार के इस मिशन के अंतर्गत अभी तक 50% परिवारों को जेजेएम मिशन से लाभान्वित किया गया है। 2024 तक देश के सभी जरूरतमंद परिवारों को पानी की सुविधा को उपलब्ध कराया जाएगा। जल जीवन मिशन के अंतर्गत सभी परिवारों को पाइप के माध्यम से ताज़ा एवं स्वच्छ जल की सुविधा प्राप्त होगी। देश के प्रत्येक परिवार को मिशन के माध्यम से नल के पानी से जोड़ने का यह एक सफल प्रयास है।
ग्रामीणों तक पानी पहुँचाने के लिए स्वच्छ भारत अभियान के तहत कार्य किया जाएगा। केंद्र सरकार के इस मिशन के तहत ग्रामीण सेंटर में रहने वाले नागरिकों को रोजगार के अवसर प्राप्त होंगे, जिससे उनकी आर्थिक स्तर को एक नया स्वरूप प्राप्त होगा। पानी मनुष्य के जीवन को वह अहम हिस्सा है जिसके बिना इंसान अपने जीवन के सफर को पूर्ण नहीं कर सकता है। व्यक्ति के जीवन जीने के लिए पानी की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है। वह अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति को तभी पूरा कर सकता है जब उनके जीवन में पानी की सुविधा उपलब्ध है। जीवन जीने के साधनों में से एक प्रमुख रूप तत्व के रूप में पानी के द्वारा विशेष अंग के रूप में कार्य किया जाता है। डीडीडब्ल्यूएस के पास उपलब्ध जानकारी के अनुसार 31 मार्च 2019 के बाद से अभी तक 18.33 परसेंट ग्रामीण परिवारों को पानी का कनेक्शन दिया गया है, जो कुल मिलाकर 17.87 करोड़ ग्रामीण परिवारों में से 3.27 करोड़ परिवारों को पानी की कनेक्शन की सुविधा उपलब्ध कराई गई है। 2024 तक सभी ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले सभी परिवारों तक पानी की सभी की व्यवस्था को पाइप के माध्यम से घर घर तक पहुंचाया जाएगा। Jal Jeevan mission scheme. Scheme Jal Jeevan mission scheme योजना की शुरुआत पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। विभाग पेयजल और स्वच्छता विभाग, Department of Drinking Water and Sanitation. Jal Shakti मंत्रालय मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति। लाभार्थी देश के सभी ग्रामीण क्षेत्र के नागरिक। बजट तीन पचास लाख करोड़ रुपए। उद्देश्य शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले नागरिकों को पानी की सुविधाएं उपलब्ध करवाना। सत्र 2023। लाभ घर घर तक पानी की सुविधा उपलब्ध। आधिकारिक website ejalshakti dot gov dot in, Jal Jeevan mission dot gov dot in. Jal Jeevan mission का मुख्य लक्ष्य है सभी ग्रामीण घरों तक घरेलू कार्यशील नल कनेक्शन की व्यवस्था उपलब्ध करवाना। घरेलू नल कनेक्शन उपलब्ध करवाने के साथ साथ स्थानीय जल संस्थानों के प्रबंधन को बढ़ावा दिया जाएगा।
जेजेएम प्रत्येक ग्रामीण घर में कार्यात्मक घरेलू नल कनेक्शन सुनिश्चित करेगा। योजना के माध्यम से ग्रामीण क्षेत्रों में आंगनबाड़ी केंद्र, स्कूल, ग्राम पंचायत भवन, स्वास्थ्य केंद्रों तक भी पानी के कनेक्शन उपलब्ध किए जाएंगे। जेजेएम स्थानीय स्तर पर पानी की एकीकृत मांग और आपूर्ति पक्ष प्रबंधन पर ध्यान केंद्रित करेगा। जेजेएम मिशन के माध्यम से प्रत्येक ग्रामीण परिवार को नल जल कनेक्शन उपलब्ध करवाने के लिए पाइपलाइन जल आपूर्ति अवसंरचना का विकास करना है। ग्रामीण परिवार की आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए आवश्यक क्षेत्रों में बल्क वाटर ट्रांसफर शोधन संयंत्र और वितरण नेटवर्क को स्थापित किया जाएगा। जिन क्षेत्रों में जल में जल गुणवत्ता की समस्या है, वहां ग्रामीण जल जीवन मिशन के तहत प्रदूषण के निवारण हेतु प्रौद्योगिकीय मध्य परिवर्तन की व्यवस्था उपलब्ध की जाएगी। राज्य के जिला क्षेत्र में जल एवं स्वच्छता मिशन के तहत SWSM state water and sanitation mission के द्वारा कार्य जाएगा। जल जीवन मिशन के लाभ। ग्रामीण जल जीवन मिशन के अंतर्गत घरों में पानी की व्यवस्था उपलब्ध होने से महिलाएं एवं किशोरी बालिकाओं को सबसे अधिक लाभ प्राप्त होगा। उन्हें पानी लाने के लिए मीलों पैदल नहीं जाना पड़ेगा। महिलाओं के जीवन को आसान बनाने में जेजेएम महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। घर में पानी की सुविधा उपलब्ध होने पर महिलाएं अपने काम को समय से कर पाएगी। जल से संबंधित सभी समस्याओं से जेजेएम के अनुसार ग्रामीण परिवारों को मुक्ति मिलेगी। ग्रामीण क्षेत्र के परिवार इस मिशन के माध्यम से स्वच्छ एवं ताज़ा जल को नल के रूप में प्राप्त कर पाएंगे। आने वाली पीढ़ी को जल की व्यवस्था उपलब्ध करवाने के लिए बच्चों को मिशन के तहत जल संरक्षण के बारे में भी जागरूक किया जाएगा, जिससे वह भविष्य के लिए जल को संरक्षण कर सकते हैं। ग्रामीण जल जीवन मिशन के तहत गांवों में पेयजल के स्रोत के साधन में वृद्धि होगी। 19 करोड़ सत्रह लाख बीस हजार आठ सौ बत्तीस ग्रामीण परिवारों को घरेलू नल कनेक्शन की सुविधा से लाभान्वित किया गया है।